हाय फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back to my channel. मैं हूं सबिता और आप देख रहे हैं SABITA'S CREATIVITY AND LIFESTYLE। आज दोस्तों एक सुंदर सा garden design आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, तो चलिए शुरू करते हैं। गार्डन में दोस्तों एक कॉर्नर ऐसे ही खाली पड़ा था, उसको मैंने landscaping किया है। तो कैसे करके ये डिज़ाइन मैं कर रही हूँ, चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ। और दोस्तों ये landscaping पूरा जीरो बजट में मैं कर रही हूँ। पहले तो घर में जितने भी प्लास्टिक बोतल था उसको मैंने काट के प्लांटर बनाया है। प्लास्टिक तो ज़्यादा यूज अभी हमारे घर में नहीं होता है, मैंने कूड़ा वाला से लेके ये प्लांटर बना रही हूँ। मैं जो भी काम करती हूँ दोस्तों, मेरी ग्रैंडसन मेरे पास ही रहता है।
हेलो गाइस, ये देखिए ये कैसे कर दिया, ये ये अभी सूखा नहीं है,
हम्म।
बाद में सूखेगा ये, ये एनामेल पेंट है, जल्दी सूखेगा नहीं, सन होगा।
इसको वो तो भी
इसमें जल्दी पेंट होता है।
हम्म, इसमें जल्दी नहीं निकलेगा, यहाँ सूखेगा।
निकल के निकल के।
कलर करने के बाद दोस्तों प्लांटर में मिट्टी बना के प्लांट्स लगाया और बहुत सारे प्लांट्स प्लांटर ऐसे बनाया। एक डिजाइन बनाना था, आगे आपको देखने को मिलेगा। देखिए इसी तरह मैं सारे प्लांटर में अलग-अलग प्लांट सब लगाया है। एक प्लांट्स, दो तीन प्लांट्स में स्पाइडर प्लांट्स लगाया, रियो प्लांट्स और मनी प्लांट, ये सब लगा के मैंने बहुत सारे प्लांटर्स रेडी किया। गार्डन में ही दोस्तों एक कॉर्नर के पास देखिए कितना बड़ा एक ट्री है, इसमें बहुत सुंदर फूल खिलता है विंटर सीजन में। ये ट्री में दोस्तों जितना भी प्लांटर मैंने रेडी किया है, कील लगाकर उसको झुलाऊंगी और झूलने के बाद ये बहुत सुंदर दिखेगा। ऐसे डिजाइन दोस्तों मैंने पिंटरेस्ट में बहुत दिन पहले देखा था और मेरा मन में इच्छा भी था। अगर दोस्तों आपके मन में अंदर से इच्छा है कुछ करने का तो ज़रूर वो पूरा होता ही है। ऐसे ही मेरे से भी हुआ। देखिए ये मैंने कभी भी सोचा नहीं था कि ये डिज़ाइन मैं कर पाऊँगी, लेकिन यहाँ देखिए मेरा इच्छा पूरा कंप्लीट हो गया। ये ट्री का डिज़ाइन करने के लिए दोस्तों मुझे पूरा दो तीन दिन लग गया, क्योंकि मैं धीरे-धीरे करती हूँ, ऐसे एक दिन में कंप्लीट नहीं कर पाती हूँ, क्योंकि मेरे पास मेरे ग्रैंडसन भी रहता है, उसका ख्याल भी रखना पड़ता है और उसको स्कूल भी भेजना पड़ता है कि क्योंकि मेरी बेटी और दामाद दोनों जॉब पे जाते हैं। जो भी टाइम मुझे बाद में मिलता है, वो टाइम में मैं गार्डन को डेकोरेशन करती रहती हूँ। करने के लिए तो दोस्तों बहुत कुछ मेरे मन में आइडिया सब आता है, लेकिन थोड़ा सा मेरा मन होता नहीं है, क्योंकि आजकल आप लोगों का कमेंट्स लाइक थोड़ा कम हो गया है, इसीलिए वीडियो बनाना दोस्तों मुझे बहुत पसंद आता है, इसीलिए मैं बनाती रहती हूँ, आप लोगों के साथ शेयर भी करती रहती हूँ, क्योंकि बेस्ट कंटेंट हमेशा बेस्ट ही होता है। मेरा कंटेंट दोस्तों आज नहीं तो कल किसी के काम आए, ये सोचकर ही मैं ये कंटेंट सब बनाती रहती हूँ। देखिए दोस्तों, ट्री में सारे प्लांटर के साथ प्लांट्स कितना सुंदर लग रहा है। फिर उसके नीचे मैंने क्या किया, मेरा ग्रैंडसन का जो साइकिल था उसको कलर करके ऐसे डेकोरेट किया है। और सामने में हुक्का प्लांट्स, बीच में स्पाइडर प्लांट, एक सुंदर सा सिरामिक पट में मैंने लगाया है और नीचे रियो प्लांट्स। फिर दोस्तों देखिए नीचे जिस जितना भी कॉर्नर पे एरिया है उसमें मैंने एगेव प्लांट्स और ये जो एलोवेरा प्लांट्स इसको छोड़ छोड़ के लगाया है। और नीचे दोस्तों खाली सैंड ही बिछाया है। पेबल्स देने से और अच्छा दिखता, लेकिन पेबल्स ज़्यादा कॉस्ट मुझे पड़ जाता। बीच बीच में जो ग्रीन कलर का घास उगा है दोस्तों, ये अनवांटेड है, उसको मैंने निकाला नहीं क्योंकि ये नेचुरली बहुत सुंदर दिख रहा है, इसीलिए। ये landscaping दोस्तों करने के लिए मुझे पूरा चार पाँच दिन से भी ऊपर लग गया और फाइनली एक सुंदर सा लैंडस्केप डिजाइन दोस्तों निखर के आ गया। मुझे देख के बहुत अच्छा लगा, इसीलिए मैं आप लोगों के साथ ये शेयर किया। आप दोस्तों और भी सुंदर तरीके से इसको डेकोरेट कर सकते हैं, पेबल्स से और कुछ डेकोरेटिव आइटम्स ऐड करने से दोस्तों ये लैंडस्केप और भी सुंदर लग सकता था, लेकिन यहाँ अवेलेबल नहीं है, इसीलिए मैं ज़ीरो बजट में ही ऐसे सुंदर बनाया है। अगर दोस्तों आप लोगों को ये कॉर्नर का डिज़ाइन अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching this video. Gardening करें, खुश रहें, बाय।